कल शाम को ही मैंने मोमोज़ की सारी तैयारी कर ली और मोमोज़ डिज़ाइन करके भी फ्रिज में रख दिए ताकि सुबह ब्रेकफास्ट में मैं फटाफट से इसको स्टीम कर सकूँ। तो मैंने ये सोया बड़ी है जो सोया चंक्स आते हैं उनको मैंने सोक करके रख दिया था। उसके बाद मैंने मैदा लिया है, करीब 500 ग्राम के करीब मैदा था, उसको छान लिया है पहले। छानने के बाद उसमें थोड़ा सा नमक मिलाया है और अब हमको इसको आटे की तरह सान लेना है। तो जब हम इसका आटा बनाएंगे, अच्छे से इसको गूंदेंगे, तो याद रखें बहुत ज़्यादा इसको गीला नहीं करना, थोड़ा सख्त रखना है आटा। और जब ये हो जाए तो गीला कपड़ा इस पर ढाँक दें और आराम से इसको साइड में रख दें। उसके बाद मैंने सारी सब्जियां काट ली। तो सबसे पहले पत्ता गोभी आती है इसमें, तो पत्ता गोभी मैंने एक बड़ी सी ली थी, सारी की सारी एकदम बारीक बारीक चॉप की है। उसके बाद प्याज लेनी है, प्याज को भी बारीक बारीक चॉप करना है। तो मैंने सिर्फ दो प्याज ली हैं और एकदम चना साइज़ इसको काट लिया है। तो प्याज काटने के बाद मैंने और भी कुछ कुछ सब्जियां ली हैं। सब्जियां आप अपनी मनपसंद ले सकते हैं, चाहें तो उसको वेज बना लें, चाहे तो नॉन वेज बना लें, आपकी चॉइस है। उसके बाद मैंने इसमें शिमला मिर्च डाली है और ये सब चीज़ें एकदम बेसिक हैं। आप शिमला मिर्च और पत्ता गोभी तो डाली ही है इसमें, और प्याज भी डाली है। और ये जो हमने सोया चंक लिया था इसको मैंने अच्छे से निचोड़ लिया और निचोड़ने के बाद इसको भी चॉप कर लिया। अदरक लहसुन भी मैंने चॉप कर लिया है और एक वॉक लिया, उसमें डाला है मैंने दो चम्मच तेल। उस जब वो तेल गर्म हो जाए तब उसमें डालना है हमारा अदरक लहसुन, उसके बाद प्याज, शिमला मिर्च और सोया चंक्स जो चॉप करके रखी थी। उसके बाद बढ़िया से सौटे करना है, थोड़ा देर पकाना है। और मैंने तो मज़े से इसको उचका उचका के मज़ेदार कुकिंग की है इसके साथ, बहुत ही मज़ा आया। उसके बाद आखिरी में मैंने पत्ता गोभी डाली है, उसको भी थोड़ा देर पकाना है। और साथ ही अगर आपको वीडियोस पसंद आ रहे हैं ना तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लें और प्लीज़ कमेंट करके बताएं कि आपको कैसे लगते हैं मेरे वीडियोस और आप, आप लोग कहाँ से देख रहे हैं मुझे। तो ये अब मैंने डाल दिया यहाँ पे नमक। नमक के बाद काली मिर्च ज़रूर डालें, मैंने कुछ चिली फ्लेक्स डाले हैं और, और सोया सॉस डाली है। इससे हमारा जो फ्लेवर है ना बहुत एनहेंस हो जाता है। तो बस फ्लेम स्लो नहीं करिएगा, एकदम तेज़ आंच में इसको पकाना है। और यहाँ हमारा आटा भी काफ़ी अच्छे से सेट हो चुका है। तो मैंने इसकी छोटी छोटी पेड़े बनाए और अपने बेटे को लगा दिया था ताकि वो उसको मेजर कर सके। फिर जब बनाते बनाते मैं थक गई तो सारा सेटअप मैंने नीचे ले आई और नीचे ही मैंने आराम से बैठ के मोमोज सारे बनाए, क्योंकि बहुत सारे से बनाने होते हैं और छोटे छोटे होते हैं तो थोड़ा वक्त भी लगता है। तो आराम से मैं नीचे बैठ गई थी, आप भी कुछ इंतज़ाम कर लें और आराम से बना लें। अब ध्यान देने वाली बात यह है कि मोमोज़ का जो मैंने शेप बनाया है वो पत्ती वाला शेप है, जो एक्चुअली में बहुत ईजी है बनाना। देखिए इसमें ध्यान से, मुझे पहले ऐसे दो कॉर्नर्स को चिपकाना है, उनको जोड़ देना है, उठाना है, फिर चिपकाना है, उठाना है, ऊपर से थोड़ा सा खींचते ज़रूर जाएं क्योंकि वो इकट्ठा होता है, उसको हमको खींच के थोड़ा सा आगे बढ़ाना है। आप चाहें तो स्लो कर लें इसको वीडियो को और स्लो मोशन में इसको देख लें। बहुत ही प्यारी सी पत्ती बनती है। जब आप इतने सारे मोमोज़ बनाएंगे तो शुरू शुरू में एक दो शायद ख़राब बने, उसके बाद आराम से आपका हाथ सेट हो जाएगा। और ये पत्ती वाले मोमोज़ बहुत ही क्यूट लगते हैं मुझे। तो एक बार और आप इस वीडियो को, आई मीन इस मोमो बनाने के स्टाइल को देख सकते हैं, कितनी आसानी से हमने उसको फ्लिप करना है, दबाना है और खींचते हुए थोड़ा सा आगे बढ़ाना है। ये देखें, चिपकाते जाना है ऊपर और जब आप इसको पलट के देखेंगे तो वाह, आपको ये शेप मिलेगा जो कि काफ़ी सुंदर और क्यूट है। तो ये मैंने रात को सारे मोमोज़ बना के रख दिए थे और ढेर सारे मोमोज़ थे, दो प्लेट बनाए थे मैंने, ये एक ही प्लेट है और एक और प्लेट है। उसके बाद मैंने अपना देसी स्टीमर जो मेरे पास है जुगाड़ वाला, उसको मैंने सेट कर लिया, उसमें थोड़ी सी ऑयल ब्रश कर लिया और ऑयल ब्रश करना ज़रूरी है वरना हमारे मोमोज़ चिपक जाएंगे वहाँ। उसके बाद इसको स्टीम में रख देते हैं। अब मैंने यहाँ पे जब ये अच्छे से बढ़िया स्टीम हो गया ना, तब मैंने यहाँ पे सारे मोमोज़ अपने जमा दिए। एक एक मोमो के बीच में ज़्यादा गैप भी नहीं छोड़ना है, आराम से आप चिपका के रख दें। वो जो स्ट्रीट में बनाते हैं उन लोग तो एक के ऊपर सारे मोमो रख देते हैं और सारे पक जाते हैं वो। अब मैं चटनी बना रही हूँ एकदम बढ़िया तंदूरी वाली। तो ये जो चटनी है इसके लिए मैंने शिमला मिर्च ली है, उसको थोड़ा सा उबाल लिया है। दो तीन मिनट बस उबालना है गर्म पानी में, समझ लें एक उबाल आएगा हो जाएगा। वहाँ पे मैंने हमारे टमाटर को भी बढ़िया से रोस्ट कर लिया है गैस के ऊपर ताकि छिलका उसका निकल जाए और फ्लेवर भी उसका एनहेंस हो जाए। अब इसमें हमको कुछ लहसुन की कलियाँ डालनी है, बहुत इंपॉर्टेंट है डालना, जितनी ज़्यादा डालेंगे उतना ज़्यादा टेस्टी बनेगा। साथ ही ये जो टमाटर है इसको अगर आप थोड़ा ठंडा होने रख देंगे ना पाँच मिनट, तो इतनी आसानी से इसका छिलका निकल जाएगा जैसे मेरा वाला निकल गया। अब इसमें एक चम्मच भर के नमक डाल दें, कुछ हरी मिर्चें डाल लें और यहाँ पे मेरे मोमो रेडी हैं। तो मोमोज़ में मैं हमारे लगा रही हूँ बटर, जो लगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ना, एकदम कंपलसरी है लगाना, तो ज़रूर लगाइएगा ताकि हमारे मोमो बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस से यमी से लगें और खाने में बिल्कुल मज़ा आ जाए। तो ये देखें, ये हमारे मोमो रेडी हो चुके हैं। चटनी के साथ इसको सर्व करते हैं और ढेर सारी चटनी लगा के आप इसको इंजॉय करें। वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। फेसबुक से देख रहे हैं तो फॉलो कर लें।